नमस्कार किसान भाइयों, अपना कृषि बाजार यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज फिर हम लेके आए हैं अफीम पॉलिसी यानी कि अफीम नीति 2024-25। आज के वीडियो में हम वही पॉलिसी के बारे में पूरी डिटेल वीडियो लाए हैं और पॉलिसी आ चुकी है 2024-25 की, तो इसमें क्या-क्या बदलाव हुए हैं और इस बार किस तरीके से हम बुआई कर पाएंगे, कितनी आरी अफीम लगा पाएंगे अपने खेत में, इन सारी चीज़ों पर इसके अंदर डिस्कस करेंगे।
तो किसान भाइयों 2024 की पॉलिसी आ चुकी है, 30 अक्टूबर 2024 को ये पॉलिसी आई है।
सब
और ये जो मेन मेन पॉइंट है वो आपको मैं बता देता हूँ। तो पहला पॉइंट है कि जो CPS पद्धति के अंदर जो पट्टे थे पिछले साल, क्या वो वापस आएंगे? तो किसान भाइयों, जिन किसान भाइयों ने प्रति हेक्टेयर 675 किलोग्राम दिया, यानी कि 10 आरी पर सत्तासठ किलो 500 ग्राम डोडा दिया है सरकार को, उन किसान भाइयों का पट्टा आ जाएगा। और जिन किसान भाइयों ने नब्बे किलो दस आरी के हिसाब से डोडा दिया है सरकार को, उनको प्रोत्साहन हेतु किसान भाइयों इस बार मार लुआई के लिए लाइसेंस दिया जाएगा किसान भाइयों। और जिन किसान भाइयों ने सत्तासठ किलो 500 ग्राम से कम डोडा चूरा दिया है, उन किसान भाइयों का पट्टा एक साल के लिए अभी होल्ड करा गया है, यानी कि इस साल वो अफीम नहीं बो पाएंगे, वो फिर अगले साल से वापस नियम और कायदे के साथ वापस उनको लाइसेंस मिल जाएगा। जो दूसरा पॉइंट आता है किसान भाइयों की, जो लुआई चिराई के लिए पट्टे दिए गए थे पिछले साल, जिन्होंने 4.2 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से मार्फिन दी थी, उन किसान भाइयों को लुआई चिराई के लिए वापस पट्टा दिया जाएगा। लेकिन 3.0 से 4.2 किलोग्राम के बीच में जिन्होंने मार्फिन दी है, तो उन किसान भाइयों को <coughs> जो पट्टा दिया जाएगा वो CPS के अंदर दिया जाएगा किसान भाइयों। और अगर बात कर लेते हैं किसान भाइयों, इसके बाद जो तीसरा पॉइंट आता है कि इस बार कितनी आरी के पट्टे दिए जाएंगे, तो किसान भाइयों पिछली बार की तरह इस बार भी 10-10 आरी के पट्टे ही दिए जाएंगे, यानी कि 10 आरी का पट्टा दिया जाएगा। और ये जो मेन बात थी किसान भाइयों अफीम बोने की, जो ये थी। और किसान भाइयों, जिस किसान भाई के पिछले साल किसी कारणवश पट्टा नहीं बोया, बो पाया और उसका लाइसेंस आ गया था, तो वो भी इस बार वापस अपना लाइसेंस ले पाएगा, वापस आ, सरकार उसको परमिशन देगी। तो मेन मेन पॉलिसी की ये बात है और स्क्रीन पे मैं सारे स्क्रीनशॉट्स डाल दूंगा पॉलिसी के, तो यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। तो।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंच जाए। और इसके अलावा मैं अभी एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं अफीम के ऊपर, तो उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।